Hello friends, welcome to my YouTube channel SSC hack. आज इस वीडियो में हम Earth Latitude और Longitude जो एक टॉपिक है उसे कवर करेंगे और एसएससी एग्जाम में इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए लेट्स बिगिन। देखिए, आपको अर्थ के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि earth largest of inner planet है, ठीक है। उसके बाद अर्थ अपने एक्सिस पे 23 1/2 डिग्री पे टिल्टेड है और जो ऑर्बिटल प्लेन है उस पे 66 1/2 डिग्री पे टिल्टेड है। इसके बारे में अगर आपको कंप्लीट डिटेल देखनी है तो मेरे लास्ट वीडियोस को देख लेना, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। बाकी ये आपको रेवोल्यूशन के बारे में पता ही है कि अर्थ को सन अपना जो ऑर्बिट है उसकी रोटेशन में इसको 23 आवर्स एंड 56 मिनट्स लगते हैं। अराउंड सन की रेवोल्यूशन करने में 365 डेज एंड 5 आवर्स लगते हैं। वाटर और ब्लू प्लैनेट के नाम से जाना जाता है और इसका एक नेचुरल सैटेलाइट है मून। इतना हमने लास्ट वीडियोज में भी कवर कर लिया था। अब हम डिस्कस करते हैं Earth Latitude. तो देखिए, Latitude को हिंदी में कहते हैं अक्षांश। तो सबसे पहले जानिए कि अक्षांश क्या होता है। देखिए, अर्थ जो है उस पे कुछ इमेजिनरी हॉरिजॉन्टल मतलब तिरछी लाइनें मानी गई हैं, जो कि क्या यूज होता है इनका, एक तो देखिए किसी भी जगह का आपको पोजीशन बताने के काम आता है, ठीक है। तो अर्थ पे इमेजिनरी लाइंस हैं बहुत सारी जिन्हें हम Latitude कहते हैं, और इनकी खासियत क्या होती है कि ये हॉरिजॉन्टल होती है, मतलब ये तिरछी लाइन होती है, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले आप जो एक सबसे इंपॉर्टेंट Latitude है जिसे हम कहते हैं इक्वेटर, हिंदी में इसे कहते हैं भूमध्य रेखा, उसके बारे में जानिए। देखिए क्या होता है, जो इक्वेटर है ना, इक्वेटर सबसे बड़ी Latitude है इन डायमीटर, ठीक है। अब जो इक्वेटर है वो क्या करता है, वो अर्थ को टू इक्वल स्फीयर्स में डिवाइड करता है। एक होता है आपका नॉर्दर्न स्फीयर, एक होता है साउदर्न स्फीयर, ठीक है। तो जैसा इक्वेटर है 0 डिग्री, वैसे ही पूरी अर्थ पे बहुत सारे अलग-अलग लैटिट्यूड्स हैं, ठीक है ना। जैसे ऊपर जाएंगे तो थोड़ा-थोड़ा एक और Latitude होगा, एक और होगा, एक और होगा, ठीक है। अब ये कहाँ से कहाँ तक है, देखिए 0 डिग्री हमारा इक्वेटर है और ऊपर तक जब जाते हैं ना तो हमारे ये 90 डिग्री नॉर्थ, मतलब आपके ऊपर कितने Latitude होंगे, 90 Latitude होंगे। 0 1 2 3 कहाँ तक होगा ये, 90 तक। और सेम ऐसे साउथ में भी चलेगा, 0 से लेके 90 तक। तो इससे आपको एक चीज तो ये पता लगती है कि टोटल 180 लैटिट्यूड्स हैं अर्थ पे, ठीक है। उसके बाद ना इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Latitude, Latitudes हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। देखिए ये जो डायग्राम है ना, इसमें आप देख सकते हैं ये है आपका इक्वेटर, ये टेढ़ा क्यों, क्योंकि अर्थ टिल्टेड है twenty three one by two degree पे, इस वजह से। तो देखिए आर्कटिक सर्कल एक इंपॉर्टेंट Latitude है, ये क्या है इसका मेजरमेंट, इसका 66 डिग्री 34 मिनट्स नॉर्थ, ठीक है। उसके बाद दूसरा है आपका यहाँ पर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जिसका है 23 डिग्री 26 नॉर्थ, ये हुआ आपका कैंसर। इक्वेटर आपको पता है 0 डिग्री, और सेम नीचे कैप्रिकॉन और, और एंटार्क्टिक सर्कल। कैंसर को हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हिंदी में कर्क रेखा कहते हैं और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को मकर रेखा, ठीक है। ये हो गया आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Latitudes. देखिए Latitude में आपको एक और चीज जो पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो ये है कि दो कंसेक्यूटिव Latitude यानी 1 डिग्री Latitude और 2 डिग्री Latitude के बीच में कितना अर्थ का डिस्टेंस कवर किया होता है, तो ये है आपका 111 किलोमीटर्स या 69 माइल्स। मतलब अगर जैसे अर्थ है और इसमें दो कंसेक्यूटिव Latitudes है, जैसे ये है, मान लो ये 1 है और ये 2, तो इसके बीच में कितना का डिस्टेंस होगा, 111 किलोमीटर, ठीक है। ये पूछते हैं एग्जाम में, तो ये इंपॉर्टेंट है। और एक ये याद कर लीजिए कि जो सबसे बड़ा Latitude है वो इक्वेटर, उसका रेडियस कितना है, उसका रेडियस है 6400 किलोमीटर्स, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है।
बात करते हैं Longitude. देखिए Longitude क्या होता है, ये वर्टिकल लाइंस होती है, जैसे Latitudes हॉरिजॉन्टल होती है वैसे ही Longitude क्या होते हैं, वर्टिकल होते हैं। एक मिनट, जो आपके Longitudes होते हैं ये आपके वर्टिकल लाइंस होते हैं, ठीक है। अब देखिए मैं आपको पहले Latitude के बारे में, Longitude के बारे में बताता हूँ। देखिए Longitude क्या होता है, ये भी अर्थ को टू स्फीयर्स में डिवाइड करता है। एक होगा आपका ईस्टर्न स्फीयर और ये होगा आपका वेस्टर्न स्फीयर, ठीक है। अब देखिए जैसे कि उसमें था आपके Latitude में एक 0 डिग्री था ना, वैसे एक 0 डिग्री Longitude भी होता है जिसे हम कहते हैं प्राइम मेरिडियन, ठीक है। फिर अगली चीज क्या इंपॉर्टेंट है, जो ये आपके Longitude होते हैं ना, Longitude को हिंदी में कहते हैं देशांतर, ये ना सेमी सर्कल्स होते हैं। सेमी सर्कल कहने का मतलब देखिए, जैसे अगर ये आप अर्थ मान लीजिए, ठीक है, तो ये पोल्स हैं, तो ये आपके Longitude कुछ इस टाइप के होते हैं, ठीक है ना। ये जो आपको मैं बाहर वाला बनाता हूँ ये आपका Longitude है, ठीक है, एक तो एक वेस्ट में होगा ऐसा हाफ, ये देखिए सेमी सर्कल बन रहा है ना, ये वाला सेमी सर्कल, और एक इस वाली साइड में होगा सेम ईस्ट में, ठीक है।
उसके बाद ये जो अपोजिट Longitude होते हैं ना एक दूसरे के, इनका सम हमेशा 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो देखिए आपको पता है कि प्राइम मेरिडियन जो है वो जीरो डिग्री Longitude होता है, ठीक है। तो इसके अपोजिट वाला जो Longitude होगा वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए 180, क्योंकि आपको पता है सम दोनों का कितना होता है 180। तो जो 180 वाला होता है ना उसको हम कहते हैं एंटी मेरिडियन, ठीक है। उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि जो ये Longitude है ना, जो आपके Longitude है, आपके देशांतर, ये टाइम बताने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। देखिए कैसा, क्योंकि Longitude जो होता है उसी पे अर्थ का का रोटेशन होता है, ठीक है। तो आप इसे ये समझिए कि अर्थ को अगर पूरा एक दिन कंप्लीट करना है तो इसको 360 डिग्री Longitude ट्रेवल करना पड़ेगा। यानी अगर हम 360 डिग्री हमारे Longitude है उसको हम 24 से डिवाइड करें तो एक घंटा करने में अर्थ को 15 15 आवर्स, सॉरी, यानी अर्थ को 15 डिग्री Longitude कवर करने में एक घंटा लगता है। और उसी कैलकुलेशन, मतलब ये आप याद कर लीजिए कि 15 degree Longitude equal to 1 hour, साथ ही साथ 1 degree Longitude equal to 4 minutes. ये, ये कैसे निकाला है, देखिए 15 डिग्री डिवाइडेड बाय 60 मिनट से किया तो इसका 4 मिनट्स एक डिग्री Longitude में होता है। उसके बाद जो मैं आपको Longitude में, जैसे आपको पिछली जो स्लाइड्स थी उसमें मैंने आपको बताया था ना कि जो जीरो डिग्री होता है उसको हम कहते हैं प्राइम मेरिडियन। देखिए ये दिख रहा है ना, और इसी के जो अपोजिट में होता है इसे हम एंटी मेरिडियन भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए प्राइम मेरिडियन ना एक जीएमटी होता है, ग्रीनविच मीन टाइम। क्यों? क्योंकि जो ये जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन रहता है ये कहाँ से पास होता है, एक ग्रीनविच एक शहर है इंग्लैंड में, वहां से पास होता है, ठीक है। और इसको ना इंटरनेशनली एक टाइमलाइन के रूप में भी माना जाता है, ओके। इसी को हम जीएमटी कहते हैं। और जो ये 180 डिग्री वाला इसके अपोजिट है ना, इसको हम इंटरनेशनल डेट टाइम के नाम से भी जानते हैं, और इसे हम और क्या भी कहते हैं, एंटी मेरिडियन भी कहते हैं, ओके। अब देखिए जैसे आपको इंटरनेशनल डेट लाइन के बारे में बता रहा था, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल डेट लाइन कितने पे होता है, 180 डिग्री Longitude, ओके। उसका देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि जो इंटरनेशनल डेट लाइन है ना वो ये पैसिफिक ओशन से पास होती है। ये पैसिफिक ओशन है ये वाला है ना, ये ऑस्ट्रेलिया और ये आपका है नॉर्थ अमेरिका वाला है, तो ये है ना यहाँ से पास होती है 180 डिग्री वाला, ठीक है। उसके बाद इंटरनेशनल डेट लाइन का क्या महत्व है, देखिए क्या होता है इंटरनेशनल डेट लाइन ना एक टाइम का एक टाइप का एक ट्रेवलिंग, टाइम ट्रेवलिंग के बारे में आपने सुना है ना, मतलब वैसा हो जाता है, एक्चुअल में नहीं होता। तो अगर आप इसमें क्या करते हैं, अगर आप वेस्ट की तरफ जाते हैं ना, क्रॉस टू द वेस्ट, तो आप एक दिन बाद पहुंच जाते हैं, ठीक है।
और अगर आप ईस्ट की तरफ जाते हैं तो आपका एक दिन रिपीट हो जाता है। तो ये आपका इंटरनेशनल डेट लाइन है, इस पे क्वेश्चन आ जाता है कि अगर आप वेस्ट की तरफ जाएंगे तो you will add one day, और अगर आप ईस्ट की तरफ जाएंगे तो आपका वन डे वापस रिपीट होगा। अब देखिए आपने Longitude एंड Latitude पढ़ लिया। अब ये इंडिया के टर्म्स में, मतलब इंडिया किस Longitude और Latitude पे लाई करता है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। देखिए सबसे पहले हम Latitude की बात करते हैं तो इंडिया 8 डिग्री फोर्थ नॉर्थ, देखिए कैसा कहने का मतलब क्या है कि ये जैसे आपका अर्थ है तो इक्वेटर है ना, तो इंडिया ऐसा लाई करता है यहाँ पर कहीं, ये इंडिया का नीचे वाला पोर्शन होगा जो वाला ऐसा लाई करता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, नीचे से ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं हम, क्योंकि नीचे आपको पता है जीरो डिग्री होता है, तो ये एट डिग्री फोर मिनट से thirty seven degree six north latitude में लाई करता है। इससे क्या पता लगता है जो हमारा इंडिया है वो कंप्लीटली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। बात करें Longitude की, Longitude आपको पता है ये खड़ी वाली जो रेखाएं होती हैं ये लाई करता है 68 डिग्री 7 ईस्ट, मतलब हम ईस्ट हेमिस्फीयर में है, ठीक है, ईस्ट से 97 डिग्री 25 ईस्ट। देखिए ये आपको याद करना पड़ेगा। और आपको एक चीज और देखिए, इसको याद करने का सीधा तरीका देखिए, यहाँ भी 8 है, यहाँ भी 7 है, यहाँ भी 8 है, यहाँ भी 7 है, और दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो 30 है, ठीक है ना। जैसे यहाँ देखिए six minus nine, nine minus six thirty, और थर्टी माइनस टेन करेंगे तो थर्टी। तो आप ये, ये याद कर लीजिए। देखिए एट और सिक्स, एट और सेवन दोनों में कॉमन है, एट और सेवन और थर्टी का डिफरेंस है, तो आपको थोड़ा याद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Longitude है, ये है 82 डिग्री 30 ईस्ट वाला। ये क्या है, ये इंडिया का ना स्टैंडर्ड टाइम इस Longitude के बेस पे लिया जाता है। जैसे आपको पता है इंटरनेशनली हमने कौन सा माना है, ग्रीनविच मीन टाइम ना, जो कहाँ से पास होता है, जीरो डिग्री Longitude, ठीक है ना, जो कहाँ इंग्लैंड में पास होता है ना। तो कहने का मतलब जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है वो किस Latitude से मेजर किया जाता है, वो है 82 डिग्री 30 ईस्ट, जो कहाँ पड़ता है आपका मिर्जापुर इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और आपको मैं बताऊं कि जो हमारा जो Longitude है उसमें जो हमारा टाइम है वो ग्रीनविच मीन टाइम से पांच घंटे तीस मिनट आगे। क्यों आगे है, देखिए वो मैं आपको समझाता हूँ क्यों आगे है। देखिए चलो मैं यहाँ बनाता हूँ। जैसे मान लो ये आपका अर्थ है, ठीक है, तो ये आपका पता है ये जीरो डिग्री वाला जो ग्रीनविच से पास होता है, इंडिया का पड़ता है यहाँ पर, ठीक है। तो जब हम ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाते हैं ना, क्योंकि देखिए सन इस तरफ से आता है, आपको पता है ईस्ट से आता है, यहाँ जापान वगैरह है, तो यहाँ पहले डे पहले आता है, तो यहाँ से सन ऐसे पास होता है। तो ग्रीनविच का जो ये जीरो डिग्री है उससे आने से पहले हमारा ईस्ट का 82 डिग्री 30 ईस्ट आता है। तो इससे एक तो पहले यहाँ सन होता है तो यहाँ का टाइम आगे चलेगा। दूसरा आपको पता है कि 15 डिग्री उसमें जो 15 डिग्री जो Longitude है उसमें एक घंटे का फर्क आ जाता है, ठीक है। अभी 82 से अगर आप जीरो की तरफ मूव करेंगे तो आपका अराउंड अराउंड देखिए 75 तो ये हो गया सीधा सीधा, क्योंकि कितना आ गया ये 82 आ गया ना, 82 डिग्री Longitude और जीरो तो कितना, कितने का है इसमें, इसको अगर हम 52 से डिवाइड करेंगे, इसको 15 से डिवाइड करेंगे 82 को, तो जो आपका आएगा वो अराउंड अराउंड इतना ही आएगा, 5 आवर्स 30 मिनट, ठीक है। तो ये बताता है आपको कि क्यों हम ग्रीनविच मीन टाइम से आगे करते हैं, ठीक है। आगे एक और इंपॉर्टेंट Latitude जो इंडिया के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, खासकर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। क्योंकि देखिए जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो पड़ता है आपका यहाँ पड़ता है ना कुछ twenty two twenty three one by half north, ठीक है। अब ये क्या होता है, देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इससे क्या क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर किन किन स्टेट से पास होता है। तो देखिए पहले आपको ये पता होना चाहिए कि 8 स्टेट से पास होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। उसके बाद इसकी मैंने एक ट्रिक बनाई है याद करने की। देखिए ट्रिक ये है कि गुजरात राजस्थान के मध्य 36 बंगाली त्रिपाल बिछाकर श्रीखंड के मजे ले रहे थे। तो आपको कैसे हो जाता है, गुजरात राजस्थान के मध्य से मध्य प्रदेश, 36 से छत्तीसगढ़, बंगाल से वेस्ट बंगाल, त्रिपाल से त्रिपुरा, बिछाकर श्रीखंड मतलब झारखंड के मजे से मिजोरम ले रहे थे। तो इस ट्रिक से आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर याद कर सकते हैं किस किस स्टेट से पास होता है, आप इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। मुझे लगता है कि आपके Longitude और Latitude जो चैप्टर है एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसमें से जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे वो मैंने आपको बता दिया है। बाकी एक नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको जो भी क्वेश्चन होंगे ना, क्वेश्चन वाइज प्रीवियस ईयर आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तब तक के लिए thank you and all the best.